दोस्तों, दिल्ली धीरे धीरे बर्बाद हो रहा है। दिल्ली के अंदर ऐसी इलीगल एक्टिविटीज बढ़ती जा रही हैं जो कि उसको अंदर ही अंदर खोखला कर रही हैं। ये जो नमकीन के पैकेट आप लोग देख रहे हैं, ये नमकीन के पैकेट नहीं है, इनके अंदर ड्रग्स है, इनके अंदर कोकेन है। बेसिकली एक गोडाउन के अंदर कुछ नमकीन के पैकेट पाए गए हैं। ऊपर लिखा हुआ है चटपटा मिक्सचर। और भी कई पैकेट जो है वो मिले थे, लगभग 20 से 25 पैकेट नमकीन के मिले, उनके अंदर से कोकीन बरामद की गई है। और आप लोगों को जानकर यह सरप्राइज होगा, 2000 करोड़ रुपए की ये कोकेन बरामद हुई है। कोकेन आखिरकार मिलती कहां से है, कैसे इसको बनाया जाता है और पूरे वर्ल्ड के अंदर ऐसे कौन-कौन से कंट्रीज हैं जो कि इसका प्रोडक्शन करते हैं, इसको प्रोड्यूस करते हैं और सबसे बड़ा कंज्यूमर कंट्रीज का कौन सा है, वो आज हम लोग लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं। लेकिन बात तो यह है कि आखिरकार इंडिया के अंदर इतनी ड्रग्स आती कहां से है, आखिरकार इनका मकसद क्या है और इनका पूरा सिंडिकेट कैसे ऑपरेट होता है। आज हम लोग इस लेक्चर के अंदर जानने वाले हैं कि कोकेन को आखिरकार प्रोड्यूस कैसे किया जाता है और इंडिया के अंदर इनका नेटवर्क किस तरीके से फैला हुआ है। तो रिसेंटली क्या हुआ है, कुछ कोकेन के कार्टून्स बरामद हुए हैं। पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं, साउथ दिल्ली के अंदर, साउथ दिल्ली के अंदर एक सिटी है, मतलब वहां का छोटा सा एक हम लोग कॉलोनी कह सकते हैं, रमेश नगर नाम से। रमेश नगर के अंदर यूके का एक बंदा आता है और एक दुकान को किराए पर लेता है। किराए पर लेने के बाद वहां पर यह कहता है कि यहां पर मैं कोई कपड़ों का बिजनेस करूंगा, गारमेंट्स का बिजनेस करूंगा, और उसके बाद मैं दुकान को किराए पर ले लेता है। वहां पर वो नमकीन के कुछ कार्टून रख देता है। उन कार्टून्स के अंदर 20 से 25 पैकेट नमकीन के थे। महज और महज 20 से 25 पैकेट नमकीन के अंदर 208 केजी कोकेन थी। 208 केजी कोकेन की कीमत 2000 करोड़ रुपए बताई जा रही है। 2000 करोड़ रुपए कीमत जो है ये इसकी बताई जा रही है। तो बड़ी जबरदस्ती तो रकम हो गई, लेकिन ये पहली बार नहीं है। तो आप लोग देख सकते हैं कि न्यूज के अंदर कि नमकीन की जो पैकेट है वहां से 2000 करोड़ के ये कोकेन बरामद हुई है। एक्चुअली में क्या है कि दिल्ली के अंदर एक operation चल रहा है, operation कवच के नाम से। operation कवच के अंदर यह होता है कि जितने भी ड्रग्स सप्लाई हो रही हैं उनको कैसे भी करके पकड़ा जाए। तो operation कवच जो कि दिल्ली से रिलेट करता है, और इस operation के अंदर किस तरीके से Delhi police ने इनको कैप्चर किया है, आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर चार बंदे हैं। ये बंदे इंडिया के अंदर पूरी की पूरी चेन को ऑपरेट कर रहे थे और आप लोगों को जानकर ताजुब होगा, जिस समय पुलिस ने इनको पकड़ा है उस समय ये पहली बार ही एक दूसरे से मिले हैं, आज तक जानते भी नहीं थे। क्यों नहीं जानते थे? क्योंकि सोशल मीडिया के थ्रू एक दूसरे से कनेक्ट करते थे और कनेक्ट करते थे एक नेम के ऊपर, एक नाम, कोड नेम इन्होंने दे रखा था। उसी कोड नेम के बेसिस पर एक दूसरे से बातचीत करते थे थ्रू सोशल मीडिया, फेसबुक और इंस्टाग्राम से।
और फिर जब इनको ट्रेस किया गया, इनको पकड़ा गया, तो पुलिस वालों ने ही इनको पहली बार मिलाया कि भाई तुम लोग एक दूसरे से बातचीत करते थे और ड्रग्स सप्लाई करते थे। इसका जो मेन मास्टरमाइंड है वो दुबई के अंदर है। दुबई से ये पूरा का पूरा जो ट्रैप है, पूरा का पूरा ये जाल है, इंडिया के अंदर बिछा रखा था। यूके के अंदर रहने वाला व्यक्ति इसका मैनेजर बताया जा रहा है और पूरी इंडिया के अंदर ये ड्रग्स को सप्लाई करता था। और ड्रग्स सप्लाई होते कैसे थे वो मैं आप लोग को बताता हूं। ये जो कट्टे आप लोग देख रहे हैं ये हेरोइन के हैं। इससे पहले लगभग 700 करोड़ की हेरोइन रिसेंटली बरामद हुई थी दिल्ली से ही। तो दिल्ली में आए दिन ऐसी धरपकड़ जो है वो चल रही है operation कवच के तहत, जहां पर ड्रग्स जो है वो बरामद किए जा रहे हैं। अगर हम लोग कुछ आंकड़ों पर नजर करें तो अप्रैल 2021 से लेकर अब तक बहुत बार ऐसा हो चुका है कि बहुत बड़ी मात्रा के अंदर ड्रग्स को सीज किया गया है। लगभग छब्बीस हजार करोड़ की ड्रग्स को सीज किया गया है। लक्षद्वीप के अंदर, न्यू दिल्ली के अंदर, गुजरात के अंदर, गुजरात है, न्यू दिल्ली है, महाराष्ट्र है, गुजरात है। ये वो जगह है जो कि पोर्ट से लगती है। जैसे हम लोग कह सकते हैं कि गुजरात देखिए, वहां पर समंदर का किनारा लगता है। फिर इसके बाद में महाराष्ट्र देखिए, न्यू दिल्ली एक्सेप्शनल है। क्यों? न्यू दिल्ली के अंदर तो कंज्यूमर्स हैं, वहां पर कंज्यूम करने वाले लोग हैं। और 1526 करोड़, 421 करोड़, छह सौ पिचासी करोड़, तेरह सौ चौरानवे करोड़, दो सौ इकतीस करोड़, ये इतनी करोड़ों के अंदर ड्रग्स बरामद हो रही है। मतलब देश को एक खोखला करना चाहते हैं और हम लोग इसकी डिमांड कम करने को तैयार नहीं है। कहां से आती है? देखिए, इसको कल्टीवेट करने वाले जो देश हैं उसके अंदर है कोलंबिया, जो कि 65% प्रोडक्शन करता है। उसके बाद में है पेरू 27% और बोलीविया 8%। तीनों की तीनों जो कंट्री है वो साउथ अमेरिकन कॉन्टिनेंट की कंट्रीज है। जहां पर ये कंज्यूम होता है नॉर्थ अमेरिका के अंदर सबसे ज्यादा है 28%। फिर इसके बाद देखेंगे यूरोप के अंदर 24%, फिर इसके बाद में है लैटिन अमेरिका 22%, अफ्रीका के अंदर 10% और एशिया के अंदर है 12%। तो एशिया के अंदर भी धीरे धीरे अब कंजप्शन जो है वो बढ़ता जा रहा है। तो ये देश हैं जो कि इसका प्रोडक्शन करते हैं। और प्रोडक्शन कैसे होता है? पत्तियों से इसकी कल्टीवेशन की जाती है और ये जो पत्तियां हैं इनको सुखाकर इनका पाउडर के अंदर या फिर टैबलेट्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं। शुरुआत के अंदर जब इस पौधे का, इस प्लांट का यूज किया जाने लगा था तो उस समय मेडिसिनल इसका यूज था। लोग क्या क्या किया करते थे कि इसकी पत्तियों को चबाया करते थे। अब एक्चुअली में पहली बार, पहले जैसे मान लीजिए कि हम लोग ये बात करें कि खांसी की दवा होती है। अब खांसी की दवा पीने से नशा भी होता है, यह भी पता है, क्योंकि उसके अंदर अल्कोहल की मात्रा होती है, क्वांटिटी होती है। तो खांसी की दवा जो है अगर उसी को ही ड्रग के रूप में काम मिलेंगे तो फिर वो क्या होगा? ऐसे ही कोकेन का भी इस्तेमाल शुरुआत में ऐसे ही हुआ था। कोकेन जो है वो बेसिकली एक मेडिसिनल यूज में आ रही थी, लेकिन जब इसको लेने से लोगों को यह लगने लगा कि यार इससे तो नशा हो रहा है, तो धीरे धीरे इसका कंजप्शन बढ़ता गया और कोकेन जो है वो ड्रग के अंदर काउंट होती चली गई।
तो नशे के अंदर ही कन्वर्ट हो गई। इसकी बेसिकली पत्तियाँ जो होती हैं, इसका यूज़ करते हैं और उन पत्तियों को सुखाकर पीस कर और टेबलेट के अंदर कन्वर्ट किया जाता है और इसको फिर कहाँ पे ट्रांसपोर्ट करते हैं? इंडिया के अंदर या फिर एशियन कंट्रीज़ के अंदर। जैसे हम लोग बात करें कोलंबिया, इसका कोकेन का सबसे बड़ा जो प्रोडक्शन किया जाता है, प्रोड्यूसर कंट्री जो है वो कोलंबिया है। अब इन्होंने क्या किया, सबसे पहले इन्होंने गोवा के, गोवा का जो कोस्टल रीजन था वहाँ पर पहुँचाया, गोवा से फिर महाराष्ट्र, महाराष्ट्र से फिर गुजरात और गुजरात से फिर अलग अलग स्टेट्स के अंदर इसको पहुँचाया गया और मेनली दिल्ली के अंदर इसका कंजप्शन जो है वो बढ़ता चला गया। तो इस तरीके से कोकेन जो है वो भारत के अंदर पहुँची है। तो साउथ अमेरिकन जो कंट्रीज़ है, अब देखिए इससे पहले भी, अब आप लोग को लगता होगा कि यार ये जो ड्रग्स वगैरह होती हैं ये केवल और केवल प्लांट से मिलती हैं, ऐसा नहीं है। इनको सिंथेटिक भी बनाया जाता है। जैसे एक ड्रग है एमडी के नाम से, एक ड्रग है एमडी के नाम से। तो ये जो ड्रग है इसका साइंटिफिक नेम है मिथाइलिन डाइऑक्सी मैथ एम्फेटामीन। ये इसका क्या है, एक साइंटिफिक नेम है। ये एक सिंथेटिक ड्रग है, मतलब किसी भी प्लांट से हमने इसको नहीं लिया है। जैसे गांजा और अफीम होता है उसको हम पौधे से लेते हैं, वैसे इसको सिंथेटिक एमडी को जो है वो सिंथेटिक बनाया गया है केमिकल्स का यूज़ करके। इसके फिर टैबलेट और पाउडर की फॉर्मेट में करके इसको अलग अलग जगह ट्रांसपोर्ट किया जाता है। टैबलेट के रूप में तो ये एक्सटेसी कहलाता है, मतलब जब इसको टैबलेट के रूप में कन्वर्ट करेंगे तो एक्सटेसी कहलाएगा, और पाउडर के फॉर्मेट में या फिर क्रिस्टल फॉर्म में होगा तो इसको हम लोग मेंडी कहते हैं। एमडी के नाम से मेंडी जो है कहा जाता है। इसको लेने के बाद व्यक्ति जो है उसको लगता है कि यार अचानक से एनर्जी बढ़ रही है, ऐसा वो महसूस करता है, होता नहीं है, बस वो महसूस करता है और नशे के अंदर एक अलग ही दुनिया के अंदर चला जाता है। तो भारत के अंदर खास तौर पर आप देखिए, कई बार हम लोग पंजाब के अंदर खबरें सुनते हैं कि पाकिस्तान से ड्रग जो है वो पंजाब के अंदर सप्लाई हो रहा है और पूरे पंजाब को खोखला कर दिया है। ऐसा ही अब दिल्ली के हालात हो रहे हैं। तो दिल्ली के अंदर पूरी तरीके से ये ड्रग्स जो है उनका माफिया छाया हुआ है। तो ये सिंडिकेट जो है वो बेसिकली दुबई से ऑपरेट होते हैं और भारत के अंदर इन्होंने कई सारे अपने जो स्लीपर सेल्स हम लोग कह सकते हैं उनको बैठा रखा है। ये सोशल मीडिया के थ्रू कनेक्ट होते हैं, पता भी नहीं लगता, और बहुत सारे यूथ ऐसा है जो कि पैसों की लालच के अंदर इनको एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट भी करते हैं। तो आज भारत के अंदर ये जो ड्रग्स कंज्यूम हो रही है ये कहीं ना कहीं वेस्टर्न जो कंट्रीज़ हैं उनके थ्रू भारत के अंदर इसको फैलाया जा रहा है, लाया जा रहा है। तो हम लोग को थोड़ा समझने की जरूरत है कि ऐसे ये जो नशे वगैरह हैं इनसे दूर रहें। हंड्रेड डेज का हार्ड चैलेंज आप लोगों के लिए है। आप लोग पोर्नोग्राफी से बाहर निकले, आप लोगों के दिमाग के अंदर इनोवेटिव आइडियाज़ आए। आप अगर स्टडीज करते हैं तो आपके फोकस कंसंट्रेशन के ऊपर बहुत जो है जबरदस्त काम होना चाहिए। इसीलिए हम लोगों ने हंड्रेड डेज का चैलेंज आप लोगों के लिए लेकर आए हैं, ताकि आप लोग इस चैलेंज को एक्सेप्ट करके अपनी लाइफ को सेट करें, अपने लाइफ के अंदर सक्सेस को हासिल करें। हमारा यही मोटो है। आप लोग चाहें तो 175 डेज का एक साथ भी हार्ड चैलेंज ले सकते हैं। जीके जीएस का हमारा एक बैच चल रहा है जिसमें अभी हम लोग ज्योग्राफी को पढ़ रहे हैं।
रिवर्स ऑफ़ इंडिया ये अभी हमारा टॉपिक चल रहा है। आप लोग ज़रूर इसको ज्वाइन कीजिए। वन डे एग्ज़ाम चाहे यूपी पीसीएस हो, किसी भी स्टेट का पीसीएस हो वन डे एग्ज़ाम जैसे हम लोग एसएससी की बात करें, हम लोग रेलवे की बात करें, वहाँ पर बहुत कारगर साबित होने वाला है। आउटपुट ज़रूर मिलेगा आप लोगों को। तो आप लोग इस बैच को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन के अंदर, तब तक धन्यवाद। Thank you जय हिंद।